हर साल आप लोग देखते होंगे कि 22 अप्रैल को आपका विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। और आप सभी लोगों ने ये भी देखा होगा, अगर आप जिस भी परीक्षा की तैयारी करें उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखेंगे तो इस तरह के जो डे होते हैं, दिवस होते हैं, उनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। और जब भी किसी दिवस के बारे में आप लोग पढ़ते हैं तो इस उसका इतिहास पढ़ लिया करिएगा कि वो पहली बार कब मनाया गया था, या फिर उसका एक उद्देश्य पढ़ लिया करिएगा, किस उद्देश्य से ये दिवस मनाया जाता है और इसकी थीम क्या है, उस थीम के बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास रखा करिएगा। इनसे क्या रहता है कि आपके पास क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार आपसे। और आप सभी जानते हैं कि हमारे महात्मा गांधी साहब ने भी पर्यावरण और पृथ्वी के प्रति अपनी चिंता जाहिर की थी और उन्होंने कहा था कि प्रकृति के पास सभी की ज़रूरत पूरी करने के लिए पर्याप्त संसाधन है, लेकिन वो किसी की लालच पूरी नहीं कर सकता है। और अगर आप देखिए किसी स्वार्थी व्यक्ति का अगर लालच होता है तो आप देखिए इस तरह की कई पृथ्वी कम पड़ सकती हैं स्वार्थी लोगों के लिए। और ये आपके सामने एक पृथ्वी दिख भी रही है और इसमें हमारा प्यारा भारत आपको देखने को मिल जाएगा। एशिया में ये हमारा प्यारा भारत है। तो हर साल world earth day यानी कि विश्व पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है। वनडे एग्जाम में तो डायरेक्ट ही क्वेश्चंस बन जाता है कि पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है, तो 22 अप्रैल को। ये दिन एक मौका होता है जब करोड़ों लोग मिलकर पृथ्वी से जुड़ी पर्यावरण की चुनौतियों जैसे कि क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग, प्रदूषण और जैव विविधता संरक्षण के लिए प्रयास करने में और जागरूक हो और इसमें तेजी लाए। और इस दिन को इंटरनेशनल मदर earth day के रूप में भी जाना जाता है। तो ये भी याद रखिए 22 अप्रैल को ही आप लोग जो पृथ्वी दिवस मनाते हैं ना, world earth day, इसे आप लोग इंटरनेशनल मदर earth day भी के रूप में भी जानते हैं। और इसे मनाने का मेन उद्देश्य, मुख्य उद्देश्य यही है कि पृथ्वी के प्रति लोगों को जागरूक किया जा सके और लोग पृथ्वी का महत्व समझें और पर्यावरण को बेहतर बनाए रखने के प्रति जागरूक हों। और यही वजह है कि इस दिन पर्यावरण संरक्षण और पृथ्वी को बचाने का संकल्प भी लिया जाता है। और आप देखते हैं कि हमारी सरकार हो या दूसरे देश हो, उनकी तरफ से कई इस पर कई कार्यक्रम भी चालू किए जाते हैं, कई प्रोग्राम भी लाए जाते हैं। और इस दिन की अगर हम लोग महत्व की बात करें तो साल 1970 से हर साल 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। और इस दिन की को जैव विविधता के नुकसान, बढ़ते प्रदूषण और जैसे पर्यावरणीय मुद्दों को उजागर करने के लिए मनाया जाता है। और इस दिन earth day ऑर्गेनाइजेशन पूर्व में earth day नेटवर्क द्वारा विभिन्न कार्यक्रम भी आयोजित किए जाते हैं। इसमें एक सौ तिरानवे देशों के एक बिलियन से अधिक लोग शामिल होते हैं। अगर 2022 की आपसे थीम पूछे तो इस साल world earth day की थीम है इन्वेस्ट in our earth. इसका मतलब है कि हमारी पृथ्वी में निवेश करें। इसमें मुख्य बिंदु की पॉइंट है साहसिक तरीके से काम करना, व्यापक रूप से इनोवेशन करना और न्यायसंगत तरीके से लागू करना। इससे पहले साल 2021 में world earth day की थीम रीस्टोर our earth रखी गई थी। साल 2020 की अगर थीम आपसे पूछता है तो क्लाइमेट एक्शन रखी गई थी। तो 2020, 2021 और 2022 की जो विश्व पृथ्वी दिवस है ना, इसकी थीम को भी तीनों को याद रखिए। हो सकता है कि पिछले सालों की थीम पूछ ले आपसे। अगर हम लोग इसके इतिहास की बात करें तो आप देखेंगे कि विश्व पृथ्वी दिवस ग्लोबल स्तर पर एक सौ बानवे देशों द्वारा मनाया जाता है और 60 से 70 के दशक में जंगलों और पेड़ों की अंधाधुंध कटाई को देखते हुए सितंबर उन्नीस सौ उनहत्तर में सिएटल वॉशिंगटन में एक सम्मेलन विस्कोसिन के अमेरिकी सीनेटर जेराल्ड नेल्सन ने इसे मनाने की घोषणा की थी। इस राष्ट्रव्यापी जन आंदोलन में अमेरिका ने स्कूल और कॉलेजों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। इस सम्मेलन में 20,000 से अधिक लोग शामिल हुए थे। साल 1970 से लगातार ये दिवस मनाया जा रहा है। तो ये भी याद रखिए, सबसे पहले अमेरिका में मनाया गया था। अगर आपसे डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे कि पहली बार पृथ्वी दिवस कब मनाया गया था, तो ये बात है 22 अप्रैल 1970 की। और इसमें अगर पृथ्वी के लिए सबसे बड़ा संकट अगर करें, चुनौती कहें, तो आपकी बढ़ती जनसंख्या का दबाव है। वर्तमान समय में पृथ्वी के समक्ष सबसे बड़ी चुनौती बढ़ती जनसंख्या है। पृथ्वी की कुल आबादी आज साढ़े सात अरब से अधिक हो चुकी है और यह प्रकृति का सिद्धांत है कि आबादी का विस्फोट उपलब्ध संसाधनों पर नकारात्मक दबाव डालता है और जिससे पृथ्वी की नैसर्गिकता प्रभावित होती है और बढ़ती जनसंख्या की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए पृथ्वी के दोहन शोषण की सीमा आज चरम पर पहुंच चुकी है। आप सभी लोगों को मालूम है कि एक समय आप देखिए जनसंख्या कम थी तो आपने देखा होगा कि रहने के लिए जो आवास थे उनकी भी कम ही ज़रूरत पड़ती थी और इसलिए आप देखते थे कि चारों तरफ जंगल ही जंगल दिखाई देते थे। उससे पहले आप लोग चले जाइए आदि मानव, उस समय तो आप देखिए घरों की ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी, वो एक तरह से जंगल में ही रहते थे, तो चारों तरफ जंगल ही जंगल रहता था। फिर आज आप देखिए जनसंख्या बढ़ती गई, ज़रूरतें और बढ़ती गई, आपने देखा होगा पेड़ों की कटाई और होती गई। और इसी तरह आप देखते कोयला हो या फिर कच्चा तेल हो, इसका दोहन पहले कम ही होता था, आज आप देख रहे हैं कि और ज़रूरत महसूस हो रही है और ज़रूरतें बढ़ती जा रही हैं। तो जलवायु परिवर्तन के खतरे को कम से कम करना दूसरी सबसे बड़ी चुनौती है और विश्व में बढ़ता जनसंख्या तथा औद्योगिकरण एवं शहरीकरण में तेजी से वृद्धि के साथ साथ ठोस अपशिष्ट पदार्थों द्वारा उत्पन्न पर्यावरण प्रदूषण की समस्या विकराल होती जा रही है। और पर्यावरण प्रदूषण से केवल एक देश ही प्रभावित नहीं है, दुनिया भर इससे प्रभावित है। दिल्ली की देख लीजिए, सांस लेने की सांस लेने में मुश्किल हो जाती है, इतना वायु प्रदूषण आपको देखने को मिलेगा।
एन एंथ्रोपोसिन पोसिन युग में हुई है सर्वाधिक क्षति पृथ्वी को। अब यह स्पष्ट हो चुका है कि एंथ्रोपोसिन युग में पर्यावरण को सर्वाधिक क्षति पहुंची है। आज दुनिया अपनी निर्धारित सीमाओं के भीतर रहने की क्षमता तेजी से खोती जा रही है और स्वास्थ्य से जुड़े स्थानीय संकट की खबरें भी अब लगातार सामने आती रहती हैं। ऐसा पर्यावरण है, पर्यावरण के हमारे को प्रबंधन और जलवायु परिवर्तन के असर के वैश्विक अस्तित्ववादी संकट के कारण हो रहा है। आजकल आप लोग ये भी न्यूज में सुनते रहते होंगे कि शेर आप देखिए जंगल से आपके क्षेत्र में जहां आबादी लोग रह रहे हैं उस क्षेत्र में देखने को मिल जाते हैं। तो असल में वो हमारे क्षेत्र में नहीं आ रहे हैं, हम लोग उनके क्षेत्र में प्रवेश कर चुके हैं। इसलिए आप देखते हैं कि मानव और जो भी शेर हो, हाथी हो, इनमें भिड़ंत होती रहती है। हम सभी हालात बदलना चाहते हैं, पर्यावरण की साफ सफाई और संरक्षण में योगदान देना चाहते हैं। हम जिस हवा में सांस लेते हैं वह इतनी दूषित हो चुकी है कि प्रतिवर्ष लाखों लोग इसकी वजह से काल के गाल में समा जाते हैं। यानी कि आप देखिए कि हवा के कारण, वायु प्रदूषण के कारण लाखों लोगों की हर साल मौत होती है। हमारी नदियां कूड़े कचरे और गंदे पानी से ख़त्म हो रही हैं। अभी आप लोग गंगा देख लीजिए, यमुना देख लीजिए, नई सरकार आने के बाद इस पर काफ़ी काम हुआ है, लेकिन फिर भी आप लोगों को देखने को मिलेगा, पीना छोड़िए आप लोग, नहाने नहाते वक्त भी आप लोग दस बार सोचते हैं। हमारे वनों पर भी खतरा मंडरा रहा है। हम जानते हैं कि अपना अपना पर्यावरण बचाने के लिए काफ़ी कुछ करना होगा, अन्यथा पृथ्वी का अस्तित्व ही दांव पर लगा रहेगा। और हम सभी इस, इस इन बेहद महत्वपूर्ण बदलाव का हिस्सा भी बनना चाहते हैं और इसके लिए सबके लिए मनुष्य भी जिम्मेदार है, हम आप भी जिम्मेदार हैं। पृथ्वी हमारे अस्तित्व का आधार है और जीवन का केंद्र है। यह आज इस जिस स्थिति में पहुंच गई है उसे वहां पहुंचाने के लिए मनुष्य भी जिम्मेदार है। एक समय आप लोग स्कूल निकलते होंगे तो आपने देखा होगा चारों तरफ आपको पेड़ ही पेड़ देखने को मिल जाते थे। आज के समय में आप देख लीजिए दूर दूर तक मालूम ही नहीं चलता है। इसलिए आप देख रहे हैं कि बरसात भी कम हो रही है और आप देख रहे हैं प्रदूषण भी ज़्यादा फैल रहा है। आज सबसे बड़ी समस्या मानव का बढ़ता उपभोग है, लेकिन पृथ्वी केवल उपभोग की वस्तु नहीं है, वह मानव जीवन के साथ साथ असंख्य वनस्पतियों जीव जंतुओं की आश्रय स्थली भी है। और आप देखिए कि जो जीव जंतु हैं इनका भी उतना ही अधिकार है इस पृथ्वी पर। किस पर? इस पृथ्वी पर। लेकिन सबसे ज़्यादा इसे नुकसान अगर हम लोग पहुंचा रहे हैं, इसका उपभोग कर रहे हैं, तो वो है मनुष्य। समझ रहे हैं आप लोग? और आप देखते हैं कोई सड़क बिछती है, सड़क जाती है, रेल पटरी निकलती है, कोई परियोजना चलाई जाती है, तो उसमें किस तरह से जंगलों को साफ किया जाता है। लेकिन आपने देखा होगा कि उसके एवज में कहीं भी पेड़ लगाए नहीं जाते हैं उतने। और हमारी सरकार आप देखिए कि करोड़ों अरबों खरबों का फंड जारी करती है पेड़ लगाने के लिए, लेकिन क्या होता है, पेड़ लगा के भूल जाते हैं, उसका रखरखाव नहीं देखते हैं और वो सूख जाते हैं। हम इन सब के बारे में अच्छी तरह से जानते हैं, लेकिन सवाल यह है कि क्या क्या किया क्या जा सकता है? क्या कुछ ऐसा जो हम मनुष्य स्कूल, कॉलेज, कॉलोनी एवं समाज के तौर पर सामूहिक रूप से कर सकते हैं? हम कैसे अपना योगदान दे सकते हैं? और इसमें मुश्किल कुछ भी नहीं है और हम सभी बड़ी आसानी से ऐसा कर सकते हैं। महात्मा गांधी का एक प्रसिद्ध कथन है कि हम दुनिया में जो में जो भी बदलाव लाना चाहते हैं उसे पहले मैं पहले हमें खुद पर लागू करना चाहिए। हमें आज ही आज यही करने की ज़रूरत भी है। हम मनुष्यों की जीवन शैली ने पर्यावरण को लगभग बर्बाद कर दिया है। हमारी गतिविधियों और उन्हें का रूप देने के तरीका तरीकों का अत्यंत बेहद महत्वपूर्ण होता है और इसलिए बदलाव की दिशा में सबसे पहला कदम यह होना चाहिए कि हम अपने कार्यों के प्रति सचेत और जागरूक हों और हमें बदलाव को आत्मसात करना होगा। हरित स्कूल कार्यक्रम की बात करें तो पर्यावरण संरक्षण के लिए काम करने वाली अग्रणी भारतीय संस्था centre for science and environment, जिसे आप लोग शॉर्ट में सी एस ई के नाम से जानते हैं, एक हरित स्कूल कार्यक्रम तैयार किया है इसने, जिसमें स्कूल पर्यावरणीय बदलाव पर भाषण नहीं देते हैं बल्कि उनका पालन करते हैं। और इस कार्यक्रम में छात्र और शिक्षक मिलकर अपने स्कूल का पर्यावरण पर्यावरणीय बेंचमार्क तय करते हैं, जैसे कि वे कितना पानी, बिजली या वाहन इस्तेमाल करते हैं और कितना कचरा एवं प्रदूषण पैदा होता है, और उस फुटप्रिंट के आधार पर वे अपना पर्यावरण की बेहतरी के लिए कदम भी उठाते हैं। फिर आप देखेंगे इस ब्रह्मांड की चेतना है मनुष्य। पृथ्वी के अवसर अवसर पर हम सभी को पृथ्वी के पहरी बनकर उसे बचाने और आवश्यकता अनुरूप उपभोग का संकल्प लेना होगा, तभी हम उसकी लंबी आयु की कामना कर सकते हैं। मनुष्य इस ब्रह्मांड का मस्तिष्क यानी कि चेतना है, लेकिन हैरानी की बात यह है कि इसके बावजूद हमारी पर्यावरणीय जिम्मेदारी स्पष्ट नहीं है। मनुष्य ने न केवल जलवायु चक्रों को चक्रों को बदल दिया, बल्कि ब्रह्मांड के जीवित स्वरूप को नष्ट कर इसकी जैवीय लय को अवरुद्ध कर दिया है। और ब्रह्मांड में और किसी अन्य जीव के पास मनुष्य जैसी विशेषाधिकार नहीं है और सिर्फ मनुष्य ही पृथ्वी को जीवंत रखने में सबसे प्रभावी योगदान कर सकता है। और आप देखिए कि हम ही सबसे ज़्यादा नुकसान भी पहुंचाते हैं, जीव जंतु कहाँ नुकसान पहुंचाते हैं, वो आराम से रहते हैं। जंगलों की सफाई जीव जंतुओं ने थोड़ी की, हम लोगों ने की है। और इसके लिए आप देखिए हर साल क्या रहती रहती है, थीम रखी जाती है। और वैज्ञानिकों का ऐसा भी मानना है कि छठे विशाल तरीके से प्रजातियों के लुप्त होने की प्रक्रिया भी शुरू हो चुकी है। हाल ही में आई एक रिपोर्ट के मुताबिक मधुमक्खियां, चींटियां, गुबरैली, बीटल, मकड़ी, जुगनू जैसे कीट जो हमारे जीवन का अभिन्न अंग है, अन्य स्तनधारी जैसे जीवों, पक्षियों, सरीसृपों की तुलना में आठ गुना तेजी से विलुप्त हो रहे हैं। और इस रिपोर्ट में पिछले तेरह वर्षों में दुनिया के विभिन्न हिस्सों में प्रकाशित तिहत्तर शोधों की समीक्षा की गई है। और इसमें शोधकर्ताओं ने पाया कि सभी जगहों पर इनकी संख्या में कमी आने के कारण अगले कुछ दशकों में 40 प्रतिशत कीट विलुप्त हो जाएंगे। कीटों की संख्या हर साल ढाई प्रतिशत की दर से कम हो रही है।
और कीट पतंगों का कम होना पारिस्थितिकी तंत्र के लिए घातक है, क्योंकि पारिस्थितिकी तंत्र और खाद्य श्रृंखला के संतुलन के लिए कीट पतंगों का होना भी जरूरी है। एक दूसरे से सभी जुड़े हुए हैं। एक समय आपने देखा होगा कि वो घोंसले बनाने वाली घर में चिड़ियाँ भी दिखती थी, आज वो वो भी विलुप्त हो चुकी हैं। एक समय आप लोग आसपास जुगनू देखते थे जो लाइट की तरह रात में चमकती थी, वो भी आजकल आप देख रहे हैं कि मालूम ही नहीं चल रहा है। जलवायु परिवर्तन, वनों परिवर्तन, वनों की कटाई, बढ़ते कंक्रीट के जंगल, शहरीकरण, अवैध शिकार और खेती बाड़ी में कीटनाशक दवाओं का इस्तेमाल, समुद्र में व्याप्त प्लास्टिक प्रदूषण इन प्रजातियों के लुप्त होने के लिए जिम्मेदार हैं। और अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ ने विलुप्त होने की कगार पर खड़े जीव जंतुओं की जो सूची जारी की है उसके अनुसार 26,500 से अधिक प्रजातियां के विलुप्त होने का खतरा है, जिनमें आप देखें 40% उभयचर, 34% शंकुधारी, 33% कोरल रीफ और 25% स्तनधारी और 14% इसमें पक्षी हैं। और आज विश्व में हर जगह प्रकृति का दोहन जारी है और इसके दोहन और प्रदूषण की वजह से विश्व स्तर पर लोगों की चिंता सामने आना शुरू भी हो चुकी है। आज जलवायु परिवर्तन पृथ्वी के लिए सबसे बड़ा संकट का कारण बन गया है। यदि पृथ्वी के अस्तित्व पर भी प्रश्न चिन्ह लग जाएगा तो इसकी बहुत भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। और इस पृथ्वी दिवस पर संकल्प लेना चाहिए कि हम पृथ्वी और उसके पर्यावरण को बचाने का प्रयास करेंगे। आप देखिए कि अगर इसमें हर कोई योगदान दे सकता है, आपके यहाँ भी कोई प्रोग्राम है, कोई खुशी का माहौल है, तो आप भी पेड़ लगा सकते हैं। आप देखिए कि कोई अगर घर काट के दस पेड़ काट के घर बना रहा है तो उन दस पेड़ों को कहीं और लगा दीजिए, उनके एवज में आप देखिए दस पौधे लगा दीजिए, उनकी देखभाल करिए, वो भी पेड़ बन जाएंगे। लेकिन हमारे यहाँ होता क्या है कि काट दिए जाते हैं पेड़, लगाने की सोचते ही नहीं है, उसी का नतीजा भी देख रहे हैं आप लोग। तो इसके बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास रखिएगा, क्योंकि निबंध में भी क्वेश्चंस आ जाते हैं इस तरह के, और आप देखिए कि मुख्य परीक्षा में भी पूछ लेता है कई बार।